Hello friends, welcome my YouTube channel में आपका स्वागत है। फिर से हम एक नई वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेट वीडियो के साथ आ चुके हैं। आज की जो वीडियो होगी बहुत ही इंटरेस्टिंग और शानदार अपडेट के बारे में जो जानकारी है वो आप सभी को मैं यहाँ पर देने वाला हूँ। जैसा कि आप सभी को पता है UPUMS का जो एग्जाम है वो कंडक्ट करवाया गया है आज ही, ठीक है। यानी कि आज की डेट में जो एग्जाम है वो कंडक्ट करवाया गया था। एग्जाम से रिलेटेड सारी चीज़ों के बारे में आपको यहाँ पर जो अपडेट है वो हो चुका है, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस किया। लेकिन जो सबसे बड़ी और इंपॉर्टेंट चीज़ जो सूचना मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, यहाँ पर देख लीजिएगा 30 मार्च, यानी कि 30 मार्च को यहाँ पर जो लेटर है ये जारी किया गया है। और इस 30 मार्च वाले जो लेटर है इसके अंदर क्या लिखा हुआ है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। यहाँ पर देख लीजिएगा पत्र संख्या भी आपको यहाँ पर दी गई है। सीबीटी एग्जाम से रिलेटेड, यानी कि एग्जाम आपका कंडक्ट करवा दिया गया है, लेकिन उससे रिलेटेड आपका यहाँ पर जो एक नोटिस है वो नोटिस जारी किया गया है। और उस नोटिस के बारे में कंप्लीटली जो इन्फॉर्मेशन है वो आप सभी को मैं यहाँ पर प्रोवाइड करवाने वाला हूँ कि UPUMS की तरफ से यहाँ पर क्या नोटिस दे दिया गया है, ठीक है। क्या परिणाम के बारे में यहाँ पर नोटिस दिया है या फिर भर्ती है उससे रिलेटेड यहाँ पर कोई नोटिस आया है, तो इन सारी चीजों के बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिएगा उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय सैफई इटावा की तरफ से यहाँ पर जो सूचना है वो जारी की गई है, नोटिस जारी किया गया है। तीस देख लीजिएगा आज का ही नोटिस है, तीस मार्च को यहाँ पर जो नोटिस है वो आपका जारी किया गया है। अब देखते हैं कि इस नोटिस के अंदर लिखा क्या है। ये विज्ञापन संख्या देख लीजिएगा, आपको जो एग्जाम आज कंडक्ट करवाया गया था इस एग्जाम की एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको यहाँ पर दिए गए हैं। तीस एक दो हजार तेईस के माध्यम से कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम यानी कि आपका सीबीटी एग्जाम करवाया गया था किसको, तीस मार्च को, ठीक है। को निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार आयोजित की जाएगी, यानी कि आपका जो एग्जाम है वो अच्छे से कंडक्ट हो चुका है। लेकिन ये लास्ट वाली जो लाइन है ये आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है। उक्त परीक्षा का परिणाम तथा नियुक्ति की प्रक्रिया आदर्श आचार संहिता हटने के उपरांत ही की जाएगी। यानी कि आपका क्या होगा, यहाँ पर आपका जो रिजल्ट है यानी कि UPUMS का जो आपका रिजल्ट है वो रिजल्ट आपका अभी नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ पर स्पष्ट UPUMS की तरफ से आपको नोटिस मिल चुका है कि आपका जो रिजल्ट है वो अभी नहीं आएगा और ज्वाइनिंग भी आपको यहाँ पर अभी नहीं दी जाएगी, ठीक है। यानी कि यहाँ पर स्पष्ट लिख दिया है कि ना तो आपका अभी परिणाम आएगा और ना ही आपकी अभी ज्वाइनिंग आएगी। अब इसका रीजन भी इन्होंने दे दिया है कि आपका रिजल्ट क्यों लेट होएगा या फिर आपका जो ज्वाइनिंग है वो क्यों लेट होगी। तो आप, आप सभी को पता है कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो इलेक्शन की वजह से, यानी कि इलेक्शन है आप सभी को पता ही होगा, तो उसकी वजह से क्या हुआ, आचार संहिता लगी हुई है, ठीक है। यानी कि पूरे उत्तर प्रदेश में क्या लगी हुई है, आचार संहिता लगी हुई है। और आचार संहिता की वजह से यहाँ पर कोई भी जो कार्य है वो कंप्लीट नहीं हो पा रहे हैं। सिर्फ एग्जाम तो यहाँ पर कंडक्ट करवा लिया गया है, लेकिन अब आगे की जो प्रोसेस है वो प्रोसेस आपकी बिल्कुल बंद रहेगी। ना तो आपका परिणाम लिस्ट तैयार होंगी, ना आपका रिजल्ट आएगा, ठीक है, ना आपकी ज्वाइनिंग होगी, ठीक है। जैसे ही आचार संहिता आपकी हटती है तो आचार संहिता के बाद में ये प्रोसेस है UPUMS की वैकेंसी के प्रोसेस आपकी आगे बढ़ेगी। इससे पहले आपकी जो ये प्रोसेस है ये आगे नहीं बढ़ने वाली है, ठीक है।
तो ये आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ है, ये प्रोवाइड करवाना जरूरी था कि काफी कैंडिडेट टेंशन में रहेंगे कि रिजल्ट कब आएगा कब आएगा। तो मैं आपको बता दूं, आचार संहिता से पहले UPUMS का कोई भी रिजल्ट नहीं आने वाला है, तो बिल्कुल निश्चिंत रहिए। आचार संहिता के बाद में ही जो UPUMS की आगे की प्रोसेस है वो स्टार्ट होने वाली है। बाकी आपको मैं अपडेट देता रहूंगा कंटिन्यू। अगर बीच में कोई अपडेट आती है तो बिल्कुल आपको UPUMS से रिलेटेड इस चैनल के माध्यम से स्टेप बाय स्टेप आपको अपडेट मैं प्रोवाइड करवाता रहूंगा। ठीक है, अगर वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी तो चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, जिससे ऐसे ही अपडेट वीडियो हम आपके पास टाइम से लाते रहेंगे। Thank you so much. जय हिंद।